ध्यान रखने योग्य बहुत ज़रूरी बातें। चेहरे को चिकना और खूबसूरत बनाने के लिए अपनाएं ये 22 उपाय। नंबर एक, जब भी आप फाउंडेशन लगाएं तो फाउंडेशन में थोड़ा सा नारियल का तेल मिला लें। इससे चेहरा ड्राई नहीं होगा और मेकअप काफ़ी लंबे समय तक टिका रहेगा और ग्लोइंग रहेगा। नंबर दो, अगर सर के हल्के हल्के सफ़ेद बाल आ रहे हैं तो जो बचा हुआ काजल है उसको जहां बाल सफ़ेद है वहां पे लगा लें। ऐसा करने से आपका समय भी बचेगा और बार बार कलर करने की झंझट ख़त्म हो जाएगी। ये ट्रिक ज़रूर अपनाएं, बहुत काम आएगी। नंबर तीन, आईब्रो के बाल शाइनी करने के लिए आई क्रीम या फिर वैसलीन लगा लें। ऐसा करने से आईब्रो शाइनी हो जाएगी। नंबर चार, लिपस्टिक और नेल पेंट को फ्रीज में रख दें। ऐसा करने से लिपस्टिक और नेल पेंट लंबे समय तक चलती है और ये सूखती नहीं है। नंबर पाँच, विटामिन ई के कैप्सूल और एलोवेरा जेल मिलाकर रात में सोते वक्त अपने चेहरे पे लगाएं। ऐसा करने से चेहरे पे से दाग धब्बे सब खत्म हो जाएंगे, सूखा बेजान नहीं होगा। ठंड के मौसम में ये टिप्स ज़रूर अपनाएं, बहुत फ़ायदा मिलेगा। नंबर छः, कॉफ़ी पाउडर में दो चम्मच एलोवेरा मिलाकर चेहरे पे लगाने से चेहरा सॉफ्ट हो जाएगा और स्किन के दाग धब्बे भी दूर होंगे। नंबर सात, नारियल का तेल स्किन में मॉइस्चराइज़र का काम करता है। नंबर आठ, एक कटोरी में दही लें, उसमें खीरे का रस, टमाटर का रस और बेसन, इनको अच्छे से मिक्स करके अपने चेहरे पे लगाएं और दो मिनट के लिए मालिश करके चेहरे को धो लें। इससे चेहरे पे बहुत ही अच्छा ग्लो आएगा, त्वचा को ये ठंडक देगा। नंबर नौ, ग्लिसरीन आपकी त्वचा को नरम और मुलायम बनाए रखता है, इसलिए चेहरे पे ग्लिसरीन का उपयोग ज़रूर करें। आप चाहें तो फेस पैक में ग्लिसरीन डालें या फिर ऑयल में मिलाकर लगा लें। नंबर दस, हरा धनिया और हल्दी दोनों का पेस्ट बना लें और फिर रात को सोते वक्त इसको लगा लें। आधा घंटा बाद में इसको ठंडे पानी से धो लें, इससे ब्लैक हेड्स की समस्या आपकी ख़त्म हो जाएगी। नंबर ग्यारह, ठंड के मौसम में रोज़ाना चेहरे को पाँच मिनट के लिए मालिश ज़रूर करनी चाहिए। आप चाहें तो बादाम का तेल लें या फिर कच्चा दूध लें या ऑलिव ऑयल लें, इससे पाँच मिनट के लिए मसाज ज़रूर करें। इससे आपका चेहरा ड्राई नहीं होगा, नरम मुलायम और चमकदार रहेगा। नंबर बारह, बादाम का तेल और ऑलिव ऑयल को मिक्स कर लें। इसमें गेंदे का फूल यानी मैरी गोल्ड फ्लावर को साफ करके उसकी पंखुड़ियों को तेल में डाल दें। फिर बिल्कुल कुछ सेकंड के लिए तेल को गर्म करके हल्का सा गर्म होने के बाद उसको एक रात रहने दें। अगली सुबह छान कर एक बोतल में भर लें। रात में सोते वक्त तीन से चार बूंदे इस तेल की लेके अपने चेहरे पे मालिश कर लें। आप चाहें तो सुबह भी लगा सकते हैं। गेंदे के फूल में एंटीबैक्टीरियल इन्फ्लेमेटरी गुण पाए जाते हैं, जिससे आपकी स्किन पर दाग धब्बे, कील मुहासे, झुर्रियाँ और झाइयाँ से बचाए रखते हैं। इसको लगाने के बाद आपको महंगे महंगे प्रोडक्ट लगाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। नंबर तेरह, दो बादाम लें और दोनों को जला के ब्लैक कर लें। फिर इनको बिल्कुल बारीक सा कूट के पाउडर बना लें। फिर कांच के छोटे कंटेनर में डाल दें। फिर ऊपर से दो चम्मच बादाम का तेल, दो चम्मच ऑलिव ऑयल का तेल, दो चम्मच कैस्टर ऑयल, एक विटामिन ई की कैप्सूल, एक चम्मच वैसलीन को पिघला लें पहले। फिर सभी को अच्छे से मिक्स कर लें। कंटेनर में भर कर रख दें या फिर आपकी जो बोतल है उसको अच्छे से साफ करके उसमें भर के रख दें। फिर इस सीरम को आपके आईब्रो पलकों पे लगाएं, ये आपके अमेजिंग काम करेगी। नंबर चौदह, हाथों का कालापन दूर करने के लिए आज हम आपको बहुत ही अच्छी टिप्स बताने वाले हैं। दो चम्मच दही, एक चम्मच बेसन, एक चम्मच कॉफ़ी पाउडर मिला लें। कुछ बूंदे नींबू के रस की डालें। अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लें। उसके बाद नहाने से पहले हाथों पर चार से पाँच मिनट के लिए मसाज करें, फिर नहा लें। ऐसा आपको रोज करना है, इससे आपके हाथों का कालापन दूर होगा। नंबर पंद्रह, कच्चा दूध लें, उसमें आलू का रस मिलाएं और कुछ बूंदे नींबू की रस की मिला लें और फिर अपने हाथों पे अच्छे से मसाज करें और उसके बाद में हाथों को धो लें। ऐसा एक दिन छोड़ के एक दिन करने से आपके हाथ चमकदार बन जाएंगे। नंबर सोलह, रोज़ाना नहाने के बाद अपने हाथों में नारियल का तेल या जैतून का तेल से मालिश करें, इससे आपके हाथों की स्किन ड्राई नहीं होगी। नंबर सत्रह, अगर आपकी ड्राई स्किन है तो आप जब भी फाउंडेशन लगाएं तो उसमें थोड़ी सी फेस क्रीम मिला लें, इससे चेहरे पे ग्लो आएगा और चेहरा ड्राई नहीं रहेगा और मेकअप का क्लासी बनेगा, लंबे समय तक टिका रहेगा। नंबर अठारह, आंखों के नीचे झुर्रियां जल्दी से आती हैं, इसलिए झुर्रियों से बचने के लिए आंखों के नीचे आई क्रीम लगाएं या फिर बादाम का तेल ज़रूर लगाएं और ये सोते टाइम लगाएं। साथ ही सात से आठ घंटे की नींद ज़रूर लें।
इससे आपकी आंखों के नीचे झुर्रियां जल्दी से नहीं आएंगी। नंबर 19, चेहरे पे ग्लो लाने के लिए प्याज भी बहुत अहमियत रखता है। अपनी डाइट में प्याज ज़रूर शामिल करें। सलाद के रूप में कच्चा प्याज ज़रूर खाएं, इससे भी आपके चेहरे पे ग्लो आता है। नंबर 20, चेहरे पे हफ्ते में एक बार मास्क ज़रूर लगाएं। इससे आपके चेहरे की मृत कोशिकाएं हट जाती हैं। आप इससे चेहरा सुंदर और चमकदार होता है, स्किन टाइट होती है और झुर्रियां भी कम हो जाती हैं। नंबर 21, 10 मिनट से ज़्यादा नहाते हैं तो इससे आपकी स्किन की नमी घट जाती है, इसलिए कभी 10 मिनट तक बाद तक नहीं नहाना चाहिए। नंबर 22, अगर आपको थकान सी महसूस होने लगे तो ताज़ा हवा में जाके थोड़ी देर के लिए बैठ जाएं। हल्का फुल्का टहलें, नीले आसमान को देखें, साथ ही हरे हरे पेड़ को भी देखें। इससे भी चेहरे पे चमक आती है, ध्यान केंद्रित रहता है और दिमाग में ताजगी बनी रहती है। तो ये जो हमने ब्यूटी टिप्स बताई हैं आपको, इनको ज़रूर आजमाएं, आपको बहुत फ़ायदा मिलने वाला है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में बताई गई जानकारी एक सामान्य प्रक्रिया के लिए है। किसी भी बीमारी से पीड़ित होने पे डॉक्टर से सलाह लेकर ये नियम ज़रूर अपनाएं। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ कि आज की जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक कर दें और अपनी फैमिली फ्रेंड्स में इसे ज़रूर शेयर कर दें। ऐसे ही इन्फॉर्मेशन वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और साथ ही बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर लें ताकि मैं जब भी कोई न्यू वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। तो मिलती हूं मैं इसी तरह की एक और न्यू वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें और अपने आसपास सफाई रखें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मैं शिरीन फातिमा फिर इसी तरह की एक और इन्फॉर्मेशन वीडियो के साथ हाजिर होती हूँ। तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।